नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. Nagorno-Karabakh को लेकर Armenia और Azerbaijan के बीच पिछले डेढ़ महीने से चल रहे घमासान युद्ध में आखिरकार Armenia ने Azerbaijan के सामने सरेंडर कर दिया है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर putin ने मध्यस्थता करा के दोनों देशों के बीच समझौता कराया है, जिसके बाद युद्ध विराम आज रात 12 बजे से लागू हो जाएगा। काराबाख के वो इलाके जो Azerbaijan ने जीत लिए हैं वो Azerbaijan के पास ही रहेंगे और बाकी बचे हुए इलाकों से भी Armenia पीछे हट जाएगा। आपको बता दें, Armenia ये युद्ध तो पहले ही हार चुका था, लेकिन वो सरेंडर नहीं कर रहा था। लेकिन आखिरकार Armenia को Azerbaijan के सामने सरेंडर करना ही पड़ा। Armenia Azerbaijan की वो सारी बातें मानने के लिए तैयार हो गया है जिनके लिए वो पहले आनाकानी कर रहा था। क्या है पूरा मामला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको न्यूज अच्छी लगे तो हमारे न्यूज को लाइक करें और शेयर करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। Azerbaijan का कहना था कि काराबाख हमारा है और हम इसे हर हाल में लेकर रहेंगे। दुनिया भर ने इस युद्ध को रोकने की कोशिश की, लेकिन Armenia Nagorno-Karabakh को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। उधर Azerbaijan ने भी कसम खा रखी थी कि हम अपनी एक एक इंच जमीन लेकर रहेंगे। रूस और अमेरिका द्वारा करवाए गए समझौते के बावजूद भी ये युद्ध नहीं रुका। अभी पिछले दिनों रूस ने मॉस्को में दोनों विदेश मंत्रियों की एक बैठक बुलाई थी, जिसमें Azerbaijan ने युद्ध रोकने के लिए शर्त रखी थी कि जो इलाके हमने अपने बलबूते आजाद करवाए हैं Armenia उन पर निगाहें उठाकर ना देखे और जो इलाके रह गए हैं Armenia उन्हें छोड़कर पीछे हट जाए। लेकिन Armenia इस पर राजी नहीं हुआ और इससे कम पर Azerbaijan मानने को तैयार नहीं था, इसलिए ये जंग समझौते के बावजूद भी जारी रही। लेकिन अब जब Armenia को Azerbaijan की तरफ से जबरदस्त मार पड़ी तब उसकी अकल ठिकाने आ गई। अब वो Azerbaijan की सारी बातें मानने के लिए तैयार हो गया है। Armenia के प्रधानमंत्री निकोल पाशियान ने इस समझौते को अपने और अपने देशवासियों के लिए दर्दनाक बताया है। उन्होंने कहा कि ये समझौता हालात को देखते हुए लिया गया है। उन्होंने कहा कि ये हमारी जीत नहीं है, लेकिन जब तक आप अपने आप को हारा हुआ नहीं मान लेते तब तक के लिए ये हार भी नहीं है। वहीं Armenia की राजधानी में भी बड़ी संख्या में लोग जुटे हुए हैं और इस समझौते का विरोध कर रहे हैं। दूसरी ओर Azerbaijan के राष्ट्रपति ilham aliyev ने कहा है कि इस शांति समझौते में तुर्की भी भाग लेगा। इसके साथ ही समझौते के मुताबिक युद्धबंदियों को भी एक दूसरे को सौंपा जाएगा। ilham aliyev ने कहा है कि इस समझौते का ऐतिहासिक महत्व है।
जिस पर Armenia ना चाहते हुए भी लेकिन राजी हो गया है। वहीं रूस के राष्ट्रपति putin ने कहा है कि लगभग 2000 रूसी शांति सैनिक इलाकों में भेज दिए गए हैं। समझौते के मुताबिक Azerbaijan उन क्षेत्रों को अपने पास ही रखेगा जो संघर्ष के दौरान उन्होंने आजाद करवाए हैं। अगले कुछ हफ्तों में आसपास के कुछ इलाकों से भी Armenia पीछे हटने को तैयार हो गया है। ये थी अब तक की ताजा अपडेट। युद्ध के पहले दिन से ही हम सारी अपडेट आप तक पहुंचा रहे थे। अब कोई नई अपडेट आएगी तो हम आपके सामने हाजिर होंगे। अब मुझे दीजिए इजाजत। आपको न्यूज कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताएं।